ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आप सबसे क्षमा मांगता हूं क्योंकि आज एक ऐसी सीरीज़ के बारे में मैं आपको याद दिलाने वाला हूं, हम चर्चा करने वाले हैं जिसके बारे में शायद आप सपने में भी सोचना नहीं चाहोगे, The Archies. इसके ट्रेलर को Netflix ने चार दिन पहले रिलीज़ किया, welcome to the world of Archies इस टाइटल के साथ में। शायद आपने उसे नहीं देखा होगा या देखा भी होगा तो आप उसे भूलना चाहोगे कि भाई ये मैंने क्या चीज़ देख ली। पिछले वर्ष का वो video आपको याद होगा, कास्ट अनाउंसमेंट वाला The Archies का ही, अभी भी मुझे अच्छी तरीके से याद है वो, और उसे याद करते ही ऐसा अंदर से गंदा फील होता है ना। कास्ट अनाउंसमेंट, एक एक चेहरा जो उसमें उन्होंने अनाउंस किया था <laughs> दिखाया था, भाई अभी भी याद आता है ना, ऐसा लगता है जाकर मैं डेटॉल से अपनी आंखें धो लूँ। एक एक चेहरे की तरफ देखकर ऐसा लग रहा था कि भाई एरोगेंस टपक रहा है, बुद्धि नाम की तो चीज़ दिख नहीं रही पर बस अहंकार टपक रहा है चेहरे से। हो सकता है कि वो सब बच्चे मासूम हो, माफ़ी चाहता हूं मैं, पर डायरेक्टर ने जिस प्रकार से उन्हें प्रेजेंट किया है ना, वो सब देखकर तो बस एरोगेंस यही एक शब्द मेरे मन में आ रहा था। हो सकता है कि ये पूरी की पूरी डायरेक्टर की गलती हो, पर भाई जो कुछ भी वो दिखा रहे हैं, पिछले वर्ष भी हमने इसके बारे में चर्चा की, क्या था वो? भारत से इसका दूर दूर तक भी कोई कनेक्शन है? उन्नीस सौ चौंसठ का समय छोड़िए, आज के समय में भी ऐसे कोई स्पॉइल्ड ब्रैट्स आपको शायद किसी एलिट सोसाइटी में देखने को मिल जाते होंगे। नहीं कनेक्ट करते नहीं होता भाई, ऐसा कहां पर देख लिया आपने? और वो उन्नीस सौ चौंसठ का समय, आज से दो तीन दशक पहले भी आप अगर चले जाएंगे तो तब भी आपको ऐसे बच्चे नहीं देखने को मिलेंगे भाई। ऐसा था भारत उस समय। आप उस समय की जो एक भोलापन था सब में, हाँ, जो एक मासूमियत थी, उसको आप इरेज कर देना चाहते हैं उस समय को। कैसा समय था वो, उस समय का कल्चर, वेशभूषा, खान पान, और आप क्या दिखा रहे हो इसमें। और चलिए, आज का video मैंने ये सब बातें दोबारा से रिपीट करने के लिए नहीं बनाई है। मेरा मुख्य ये video बनाने का उद्देश्य ये था कि ये Ecosystem कैसे काम करता है। देखिए, मुझे तो Ecosystem ही लगा, बाकी जिसको जो सोचना है सोच सकता है। अभी Archies का Teaser रिलीज होने से ठीक पहले आपने कई सारे आर्टिकल्स देखे होंगे। अविका गौर करके एक एक्ट्रेस है जिनकी नाइनटीन ट्वेंटी अभी फिल्म आने वाली है, तो उनका एक स्टेटमेंट काफ़ी सारे लगभग मीडिया हाउस ने उसको उस पर आर्टिकल्स पर आर्टिकल्स लिखे कि अविका गौर ने कहा कि भाई south film industry is all about nepotism, Hindi films के लिए एक बायस क्रिएट हो चुका है, Bollywood वाले जो भी बनाएंगे हम उसको पहले जज करेंगे वगैरह वगैरह। तो Bollywood कैसे विक्टिम है, साउथ फिल्म इंडस्ट्री तो पूरी nepotism के बारे में है। ये बातें अविका गौर ने की और वो स्प्रेड की गई Ecosystem के द्वारा।
The Archies का Teaser रिलीज होने से ठीक पहले। किसी किसी को लग सकता है कि भाई ये बस मैं कल्पना कर रहा हूँ, दो बिल्कुल डिफरेंट अलग अलग बातों को मैं जोड़ रहा हूँ, लग सकता है आपको ऐसे, पर मैंने जितना ऑब्जर्व किया है ये इंडस्ट्री जैसे वर्क करती है, मुझे तो दोनों बातें बिल्कुल कनेक्टेड लगी। The Archies का Teaser रिलीज होने से पहले बिल्कुल ये स्प्रेड किया जाता है, South is all all about nepotism, ये तो सब जगह पर होता है, और Bollywood वाले तो Bollywood के बारे में तो बस एक बायस क्रिएट हो गया है। केवल यही नहीं, अविका गौर की बात नहीं, आपने देखा होगा एलिट क्रिटिक का video, उसका भी video भी चार पाँच दिन पहले का ही होगा, Nepotism के बारे में video बनाया। शुरुआत में आ, अपने आप को न्यूट्रल दिखाने के लिए ये दिखाया कि ये Nepotism के कारण कैसे डिजर्विंग जो टैलेंट है वो कभी सामने नहीं आ पाता, पर फिर मेन मुद्दे पर आया जाता है कि भाई ये तो सभी इंडस्ट्रीज़ में है, साउथ में भी है वगैरह वगैरह। तो ये एक एक लोगों की उनको मेंटली प्रिपेयर किया जाता है <laughs> हर चीज़ जैसा कंटेंट या उसका Teaser रिलीज़ होने से पहले। देखिए ना, मतलब कैसे एक सिस्टमेटिक वे में पूरा Ecosystem काम करता है। यहाँ के जो सो कॉल्ड स्टार्स और सेलिब्रिटीज़ है उनकी तो चाटुकारिता करता ही है Ecosystem, उनके बच्चों की भी अभी से ये लोग चाटुकारिता शुरू कर देते हैं। कहीं पर कुछ मिल जाए इंडस्ट्री से, कुछ टुकड़े मिल जाए, कहीं पर कुछ काम मिल जाए, ऐसे टुकड़ों के पीछे भागते हैं, ये भागता है ये पूरा Ecosystem. और ये टुकड़ों के पीछे भागने की मानसिकता आपको ज़्यादातर एलिट्स में ही देखने को मिलेगी। आप आज भी चले जाइए भारत के गाँव में, मध्यम वर्गीय परिवारों में, उनको आप कहिए कि हम आपको ये कुछ पैसे देते हैं और आप अपने मूल्यों के, अपने आदर्शों के विरुद्ध जाकर आपको कुछ काम करना है, कुछ बोलना है, आपको किसी बड़े आदमी की चाटुकारिता करनी है, या आपको टुकड़े देंगे। नहीं, आपको ज़्यादातर लोग ऐसे मिलेंगे जो नहीं बिकेंगे। पर एलिट्स आप देख लीजिए, हाँ, ज़्यादातर बस दिन रात ऐसी चाटुकारिता करते रहेंगे इन सो कॉल्ड स्टार्स की, सो कॉल्ड सेलिब्रिटीज़ की, उनके बच्चों की भी चाटुकारिता चालू रहती है इनकी। उनका कोई बच्चा कोई नया ब्रांड लॉन्च करता है तो उसको भी प्रमोट करने लग जाते हैं। इतनी मानसिक गुलामी, इतनी इस हद तक की मानसिक गुलामी, अपने आप को उन एक्टर्स के खूंटे से बांध लिया है। हाँ? दुख होता है ये सब देखकर कि क्या कर रहे हैं आजकल के बच्चे, वो कितना कुछ अपना एक, अपनी आवाज़ वो बना सकते हैं, अपना एक जगह वो क्रिएट कर सकते हैं, पर नहीं, इनको दूसरों से कुछ चाहिए। क्या मतलब इससे आप क्या अचीव कर लेंगे? और ये इंडस्ट्री कुछ टुकड़े दे भी देगी तो उससे क्या आपको वो आत्मशांति मिलेगी? हाँ, वो खुशी मिलेगी आपको कुछ अपना कुछ करने की? और ये क्या, ये ऐसी थर्ड क्लास चीज़ों को प्रमोट करना, या उसके बारे में कुछ ऐसे। और Nepotism की जब बात है ना, चलो उस पर चर्चा करते हैं। मैंने इस पर कई बार चर्चा की हुई है Nepotism के बारे में, जब पिछले दो तीन वर्षों में कई बार इस पर डिबेट हुई ना लॉकडाउन के बाद में, मैंने तब भी कई बार कहा था कि प्रॉब्लम Nepotism है ही नहीं भाई। मैंने कई बार कहा हुआ है, मेरे पुराने वीडियोस उठाकर देख लीजिए। प्रॉब्लम इस Bollywood की घिनौनी मानसिकता है, ये अर्बन नक्सल्स का माइंडसेट है। और उन, उन्होंने ये जो पूरी लॉबी बनाकर रखी है जहां पर कोई भी राष्ट्रवादी जो अपने कल्चर से, अपने रूट से जुड़ा हुआ है, उसको ये अंदर नहीं घुसने देते। ऐसा नहीं कि इंडस्ट्री में आउटसाइडर्स को जगह नहीं, बिल्कुल है भाई, जगह नहीं होती तो ये राजकुमार राव, आयुष्मान खुराना, ये मनोज वाजपेयी, ये जिम साहब, या और भी कई सारे नाम आपको मिल, ये कैसे कैसे इस इंडस्ट्री में उनको इतना ग्लोरीफाई किया जाता है, कैसे? क्योंकि वो लोग तैयार हैं इस इंडस्ट्री के ढांचे में ढलने के लिए। ये इंडस्ट्री उनसे जो भी करवाना चाहती है वो करने के लिए वो रेडी है, तैयार है, तभी इंडस्ट्री में वो अपनी जगह बना पाए हैं, है ना। मैंने तो यही देखा है, आपको एग्री करना है करिए, नहीं करना है मत करिए। पर अगर एलजीबीटीक्यू एजेंडा के बारे में कुछ फिल्म बनानी हो, रेडिकल जेंडर आइडेंटिटी के एजेंडा पर कुछ बनाना हो, या आतंकवादियों को ग्लोरीफाई करने वाला कुछ कंटेंट बनाना हो, नक्सलियों को ग्लोरीफाई कर, उसके लिए आपको रेडी रहना होगा जो इंडस्ट्री बोलेगी, उसमें आप अपना अलग स्टैंड नहीं ले सकते। आप ऐसा करिए, आपको इंडस्ट्री में यूं चुटकी बजाते हुए जगह मिल जाएगी भाई। और दूसरी तरफ आ, मैंने वर्धनपुरी का उदाहरण दिया था, अमरीश पुरी के उनके पोते, या फिर अनिल शर्मा गदर के डायरेक्टर, उनके बेटे उत्कर्ष शर्मा की फिल्म आई थी, वर्धनपुरी की फिल्म आई थी ये साली आशिकी, और अनिल शर्मा उनके बेटे उत्कर्ष शर्मा की जीनियस फिल्म आई थी। उनके बारे में इस Ecosystem ने चर्चा तक नहीं की। वो फिल्में कब रिलीज हो गई, कब थिएटर से हट गई, किसी को पता भी नहीं चला। रिव्यू तक नहीं किए थे इस इंडस्ट्री के क्रिटिक्स ने, रिव्यू तक नहीं किए थे। तो Nepotism तो प्रॉब्लम है, Nepotism तो कहाँ क्यों नहीं किया उनके वर्धनपुरी या उत्कर्ष शर्मा? नहीं, इनकी अपनी लॉबी, उनकी अपनी लॉबी के लोगों को ये प्रमोट करते हैं। और फिर उसमें फिर आउटसाइडर्स भी आप रेडी हो जाइए इस इंडस्ट्री के ढांचे में ढलने के लिए। फिर देश विरोधी मानसिकता के कंटेंट में आपको काम करना पड़े या अगली जनरेशन को बर्बाद करने वाले कंटेंट में आपको काम करना पड़े, आप रेडी रहिए वो करने के लिए। देखिए इंडस्ट्री सर पर लेकर नाचेगी आपको। या आउटसाइडर्स इनसाइडर्स से फालतूगिरी छोड़िए, फालतू की बातें ये सारी की सारी, आउटसाइडर्स इनसाइडर्स Nepotism. मूल समस्या क्या है? इस इंडस्ट्री की घिनौनी मानसिकता, जो यहां पर कुछ अर्बन नक्सल्स का जो कंट्रोल है, और कुछ राष्ट्रवादी बनाने, चीजें बनाने के नाम पर भी ये जो राष्ट्रवाद का मजाक उड़ा रही है जानबूझकर और इंटेंशनली हो रहा है, दूसरा कोई चांस ही नहीं है। ये इंडस्ट्री इतनी बेवकूफ नहीं है कि इतना खराब कंटेंट बनाए राष्ट्रवाद के नाम पर, जानबूझकर कर रहे हैं ये। मेरा तो ये अनुमान है। बाकी मैंने जो बातें बताई उस पर आपके विचार क्या है दोस्तों, मैं अवश्य जानना चाहूँगा, मुझे अपने कमेंट में अवश्य बताना। ये video देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।